हेलो नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं हूं माही और स्वागत करता हूं आपका Ab JeeTenge पर। पहली बार अगर चैनल पर आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूं चैनल से जुड़ जरूर जाना, सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे आगे आने वाला कोई भी अच्छा टॉपिक, जैसे आज Normalisation के बारे में तुम्हारे सामने पूरी परतें ही खोल दूंगा। तुम इधर उधर घूमते फिरते हो, सर मेरा कितना Normalisation हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो तुम खुद ही लगा लेना, खुद ही लगा लेना। दोस्तों ध्यान रखना, 90% लोगों को नहीं पता कि Normalisation कैसे होता है। आज बताने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से 2 मिनट 4 मिनट सुन लो, आपका फंडा क्लियर हो जाएगा। और बताऊंगा आपको कि कैसे आपको Normalisation मिलने वाला है 2023 में। अभी रिजल्ट नहीं आया, अभी ध्यान रखना एक्सपेक्टेड कट ऑफ आई है। अभी दोस्तों आपको पता चल जाएगा Normalisation में नंबर कैसे बढ़ते हैं, कैसे घटते हैं। तुरंत देख लीजिए बिना वक्त जाया किए हुए। सबसे पहले बात करूंगा Normalisation की। चलिए बात कर लेता हूं Normalisation की my dear. देख लीजिए आप कैसे आपके मार्क्स वेरी कर रहे हैं। SSC GD 2023 के बारे में बात कर रहा हूं, Normalisation कैसे होगा, और आप स्वयं ही अपने नंबर लगा लेना कि मेरे कितने बन रहे हैं। चलिए फटाफट नेक्स्ट आ जाइए। सबसे पहले ये चीज आपको दिखाना जरूरी है। सर ये क्या चीज है, ये क्या लिख दिया है, बता रहा हूं ये क्या चीज है। बहुत से बच्चों के नीचे कमेंट आते हैं, सर मेरा पेपर इस वजह से खराब हो गया क्योंकि मेरी साइकिल फिसल गई थी कीचड़ में, इस वजह से मैं अच्छे से लिख नहीं पाया, हाथ मुड़ गया। ध्यान रखना भैया, अगर तुम इस क्राइटेरिया को फॉलो ही नहीं कर रहे तो you are not even going through the Normalisation. आप Normalisation के अंदर प्रवेश ही नहीं कर पा रहे हो तो Normalisation का झंडा लेके क्यों खड़े हो कि मुझे भी मिलेगा Normalisation? नहीं, बता देता हूं, if you are belonging from unreserved category, general से अगर बिलोंग करते हो 30% जरूरी है। क्या कह रहा हूं, 30% क्वेश्चन करना जरूरी है दोस्तों। यहां ओबीसी से 25, ईडब्ल्यूएस 25 और एससी एसटी 20% क्वेश्चन करना जरूरी है। करेक्ट है, बात समझ में आ गई? चलो अब मैं आपको एक चीज बता देता हूं, मार्क्स में भी ले लेना इसको, 30%, 20, 25 और 20। देखो दोस्तों 24 क्वेश्चन अगर आप कर रहे हैं, ठीक है, आप अंडर Normalisation जाएंगे। ये मैं क्या बता रहा हूं, ये मैं बता रहा हूं एसएससी का Normalisation का फॉर्मूला। क्या बता रहा हूं, यानी एसएससी का Normalisation का अलग, अलग फॉर्मूला है और किसी का अलग होता है, ध्यान रख लेना, ठीक है। तो 24, 20, 20, 16, और आप अपनी कैटेगरी के अनुसार इतने क्वेश्चंस अगर कर पाए हैं तब आप Normalisation में प्रवेश कर गए हैं। सबसे पहली बात तो ये फंडा क्लियर करो अपना, ठीक है सर मैं प्रवेश कर गया हूं, मैं प्रवेश कर गई हूं Normalisation के प्रोसेस में। नेक्स्ट आओ, फिर प्रवेश कर गए हो तो दोस्तों ध्यान रखना यह फॉर्मूला है Normalisation का जो एसएससी यूज करती है। अगर आपके दिमाग में यह समझ में आए तो ध्यान रखना इसमें मीन, मोड, मीडियन, डेविएशन सब यूज होता है। अगर आप इनको समझ पा रहे हो तो समझ लो यही फॉर्मूला है, X normalisation total marks, X minimum, X maximum minus X minimum, यानी average score, below average, greater than average, ऐसे करके इसका फॉर्मूला नहीं आया ना समझ में। अब सुनो रे देसी भाषा में दोस्तों, क्योंकि देसी भाषा में वही निकाल पाएगा जिसको खुद समझ में आया होगा। अब सुनिए फटाफट, पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट, आपको आगे 3 शिफ्टों में समझाऊंगा। यहां 2 शिफ्ट का सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूं कि ज्यादातर जो जो 200% लोग होते हैं वो क्या समझते हैं, जो जो 100% लोग हैं उनको इतना ही समझ में आता है कि अगर किसी शिफ्ट में दोस्तों अगर एवरेज मार्क्स 120 यानी 160 में 160 का था ना जीजी का, 160 में से 120 नंबर ला रहे हैं तो समझ लीजिए वो एक शिफ्ट हो गई। दूसरी शिफ्ट में अगर उसी 160 में से 100 नंबर एवरेज बच्चे के आ रहे हैं तो वो शिफ्ट टफ हो गई। और यही दोस्तों दुनिया का Normalisation का फॉर्मूला चलता है। मैं इसको थोड़ा खोल देता हूं, क्या करता हूं, खोल रहा हूं थोड़ा सा, तुरंत देख लीजिए, फिर समझा रहा हूं। अगर चैनल पर नए हैं तो आपको कभी अफसोस नहीं होगा। फिजिकल के लिए एक एक वीडियो अगर आपके अंदर आग नहीं लगा दी ना फिजिकल की, तो मैं भी दोस्तों क्या माही राजपूत मेरा नाम नहीं, ध्यान रखना। 80 प्रश्न आपके आते हैं, सब जानते हैं, मैंने भी कट ऑफ बनाई है, हजारों लोगों ने कट ऑफ देखी है, आपने अगर नहीं देखी अभी तो देख लेना, चैनल से जुड़ना जरूर है। देखो पहली शिफ्ट, अब कितनी शिफ्ट में एग्जाम हुआ है वो पीछे रखो, मैं सिर्फ 3 शिफ्ट ले रहा हूं एग्जाम्पल के लिए। पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट और तीसरी शिफ्ट। आप जानते हो हर शिफ्ट में क्वेश्चन तो 80 ही रहे होंगे, क्या किसी के बढ़ गए थे क्या क्वेश्चन? 75 76 हो गए थे क्या? अरे घटे बढ़े नहीं है बेटा, हर एक शिफ्ट में क्या है my dear 80 प्रश्न ही है। नेक्स्ट आ जाओ, अगली बात। अब आप एक चीज समझ लेना, थोड़ा सा यहां दिमाग लगाने की जरूरत है, अदरवाइज फिसल जाओगे। क्या फिसलना नहीं है, दिमाग लगाओ थोड़ा। मैं कह रहा हूं 80 क्वेश्चन का एग्जाम हो रहा है हर शिफ्ट में। अब देखना Normalisation आपको कैसे मिलता है। पहले बता दूं Normalisation क्या मिल सकता है, 15 से 20 नंबर। और एक चीज और बताऊं, 80% लोगों को Normalisation में नंबर बढ़ते हैं। क्या कह रहा हूं ध्यान से सुन लो भाई, सब कुछ तुम्हारा ही है। 80% लोगों को Normalisation में नंबर इंक्रीज होते हैं, मात्र 15% होते हैं जिनको दोस्तों घाटा हो सकता है। 5% तो लमसम क्या पॉइंटों में इधर उधर होते रहते हैं, ना घटने का पता चलती ना बढ़ने की। क्या कह रहा हूं आगे समझ में? तो 80% को Normalisation में फायदा ही होता है। चलो अब नेक्स्ट आ जाओ एक बार, मैं क्या कह रहा हूं, 80 का भैया पेपर हुआ क्वेश्चन का, मान लो एक शिफ्ट में क्या हुआ, मान लो नहीं ये फॉर्मूला है, मैं मान लो बोल रहा हूं इसका मतलब ये नहीं अपनी तरफ से बोला नहीं, ये फॉर्मूला है, इस उस फॉर्मूले को मैंने ओपन कर दिया है। देखिए कैसे, अगर आपके एक शिफ्ट में तीन तरीके के एग्जाम आ रहे हैं, जो 45 क्वेश्चन वो है जो हर बच्चा कर ले रहा है, कौन हर बच्चा, मतलब इसमें से 40 42 35 37 36 ऐसे करके हर बच्चा कर ले रहा है, मतलब 45 क्वेश्चन इजी लेवल के हैं। 25 क्वेश्चन वो हैं जो दोस्तों मॉडरेट हैं, क्या है मॉडरेट है, मतलब सब नहीं कर पा रहे, कर भी पा रहे हैं तो 15 14 12 15 14 12 इस टाइप से। 10 प्रश्न ऐसे हैं जिनको टफ कंसीडर किया गया, क्या किया गया है, टफ कंसीडर किया गया है, 10 प्रश्नों को ध्यान रखना, ठीक है। अब क्या हुआ, मान लो इस पूरी शिफ्ट में 80 क्वेश्चन हो गए ना, 45 और 10 255, 55 25 80, ठीक है। अब देखो यहां पर एवरेज क्वेश्चन इस इस शिफ्ट में एक बच्चे ने, फर्स्ट शिफ्ट की बात कर रहा हूं, एवरेज क्वेश्चन मान लो 50 सॉल्व कर दिए एवरेज बच्चे ने, और उन 50 में क्या किया बेटा, 50 का मतलब क्या है, 50 दूनी 100, यानी 100 नंबर का पेपर लगभग एवरेज बच्चे ने इस शिफ्ट में कर दिया सॉल्व। उन 100 में से जो दो पचास में से जो दो क्वेश्चन थे वो कौन से सॉल्व किए, वो ये वाले सॉल्व किए, टफ वाले, ठीक है। बस अभी यहां तक इतना ही समझो। अब मैं कह रहा हूं अगली शिफ्ट पे आ रहा हूं आपके सामने, सेम प्रोसीजर है, बस यहां पे सरल जो प्रश्न थे वो 40 हो गए और जो मॉडरेट थे वे 25 ही हैं, लेकिन टफ में 5 बढ़ गए। टफ में क्या था, 5 बढ़ गए my dear. Average यहां पे क्या हुआ, 45 यहां पे एवरेज है, ध्यान रख लेना। यानी हर बच्चा लगभग 90 नंबर का पेपर यहां करे जा रहा है, जो नॉर्मल बच्चा मतलब मीडियम रेंज का बच्चा इतना एवरेज इसको ला रहा है। अब मैं आता हूं थर्ड शिफ्ट पे, सेम क्वेश्चन है, 30 क्वेश्चन हो गए सरल, जो सरल प्रश्न थे, और 30 हो गए दोस्तों कौन से, 30 हो गए वो जो मीडियम रेंज के हैं, ध्यान रखना सारे लोग उनको नहीं कर रहे। अब देखो, अब 20 हो गए यहां पे टफ, कितने हो गए टफ अटेम्प्ट है 20, 20। अब देखना, ध्यान रखना, अब तुम्हारे नंबर डिसाइड कर रहा हूं कितने नंबर किसके बढ़ेंगे। देखना यहां एक बच्चे ने दो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे दोस्तों, किसमें से, टफ वाले में से। ध्यान रखना इसके अगर कितने नंबर बन रहे हैं, 50 दूनी 100 नंबर बन रहे हैं। दो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे ना इसने, ध्यान रखो दो तिया छह, छह सत्ते अट्ठाईस, ध्यान रखना माय डियर 109 के लगभग इसके नंबर बन जाएंगे बच्चे के, समझ गए। अब ये कैलकुलेशन मैं कर रहा हूं, तुम अपने हिसाब से करना, ध्यान रखना। यहां देखो इसने टफ वाली शिफ्ट में से 5 क्वेश्चन करे, मतलब जो टफ क्वेश्चन थे ना, Normalisation उस पर डिपेंड करता है, ध्यान रखना। और कैसे घटते हैं प्रश्न, वो जो नंबर घटते हैं वो भी बताऊंगा कैसे घटते हैं। इसमें अगर 15 में से 5 क्वेश्चन इसने अटेम्प्ट किए हैं, इसने 10 में से 2 किए थे, इसने 15 में से 5 किए, बात तो वही है भाई, एवरेज परसेंटेज कितना निकलेगा, वही निकला। तो ध्यान रखना इसके भी दोस्तों मान लो 90 नंबर है तो इसका भी क्या होगा, इसके 100 ही पहुंचेंगे। ध्यान रख लेना क्या कह रहा हूं भाई, अरे नहीं आ रही समझ में बात। मैं कह रहा हूं इसने 10 में से 2 करे थे, इसने 15 में से 5 कर दिया, बात वही है, उतना ही सिस्टम रहेगा, इसके भी 100 ही नंबर होंगे। लेकिन बात आती है यहां पे, अब देखो चेंज, यहां क्या था 30 30, अब यहां एवरेज अटेम्प्ट सिर्फ 40 का है, जो बच्चा है उसकी शिफ्ट फंस गई टफ। यहां पे भी दोस्तों 30 ही क्वेश्चन आए 45 की जगह, यहां पे क्या टोटल अटेम्प्ट उसका 40 का है, लेकिन वो क्या कर गया, उसको ये नहीं आता था ताजमहल कहां पे है, धान का कटोरा किसे कहते हैं, चाय का दोस्तों बागान कहां पर है, सबसे पहले किसको जीआई टैग मिला, वो नहीं जानता था। वो क्या जानता था, वो थोड़े टफ क्वेश्चनों को जानता था जो हम 9 बजे क्विज में कराते हैं, ध्यान रखना रात को डेली। देखो अगर उसने टफ में से क्या किया बेटा, 20 में से उसने 10 क्वेश्चन कर दिए, क्या किया, 10 क्वेश्चन कर दिए, मान लिया, ध्यान रखना 10 दूनी 20, 3 15, 3 3 9, दोस्तों 40 दूनी 80 मार्क्स हो रहे हैं इसके, और इसके कितने नंबर हो जाएंगे, इसके हो जाएंगे माय डियर एक सौ, एक सौ तीन नंबर। कितने, 103 नंबर। कितना, 23 नंबर का Normalisation यहां पे है, 10 नंबर का यहां पे है, और दोस्तों 9 नंबर का यहां पे है। अब समझ में आ गई? आप कहोगे यार मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, उसके भी 50 सही थे, मेरे भी 50 सही थे, उसके 100 के पार निकल गए, मैं 99 पे ही रह गया। ऐसे होता है कि नंबर ऑफ टफ जो क्वेश्चन होते हैं वो किसने अटेम्प्ट ज्यादा मारे हैं। दूसरी बात, ये जो है ना, जो जिसको सब कर रहे हैं, जिसको जिसको लल्लू क्वेश्चन कहता हूं मैं, क्या लूलू क्वेश्चन, उसको बेटा सब कर रहे हैं ना, उस, उसमें से भी अगर आपने गलत ज्यादा करे ना तो नंबर Normalisation में उसी व्यक्ति के घटते हैं और किसी के नहीं घटते, इसीलिए 80% के मार्क्स बढ़ते हैं। तो कोई अगर यह कह रहा है कि यह पत्थर की लकीर हो गई, 20 नंबर से ज्यादा Normalisation नहीं मिलेगा, वो गलत कह रहा है। 20 नंबर से ऊपर भी Normalisation मिल जाएगा अगर आपने क्वेश्चन यहां 12 अटेम्प्ट कर दिए, ध्यान रखना 20 में से, ठीक है। तो अब मैं समझता हूं Normalisation का खेल तुमको समझ में आ गया होगा दोस्तों। वीडियो को शेयर जरूर कर देना, अच्छा लगा हो लाइक कर देना, Normalisation समझ में आया हो तो नीचे बता देना कमेंट सेक्शन में, और अपने नंबर जरूर जोड़ लेना। आंसर की सबने डाउनलोड करके रखी होगी, एक बार देख लेना टफ क्वेश्चन कौन सा है जो आपने अटेम्प्ट किया है और कौन से सरल तुमने गलत कर दिए हैं। फिर से घूमो, फिर ही बैठे हो, दिन भर यूट्यूब देखते हो, एक बार घूमो अपनी आंसर की पे और देखो कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। चलो शुक्रिया, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों पहली बार अगर आए हैं तो चैनल से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि फिजिकल की प्रिपरेशन अब शुरू होने वाली है। वक्त आ चुका है दोस्तों मैदानों में धूल उड़ाने का। शुक्रिया, जय हिंद माय डियर।